Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा कि Higher order मल्टीप्लेक्सर को lower order मल्टीप्लेक्सर्स की हेल्प से कैसे इम्प्लीमेंट किया जाता है, राइट। जैसे हमें फॉर एग्जांपल फर्स्ट क्वेश्चन में क्या करना है, four is to one mux को या मल्टीप्लेक्सर को इम्प्लीमेंट करना है using two is to one multiplexers. तो देखिए, सबसे पहले हम पता करते हैं कि कितने मल्टीप्लेक्सर्स हम हमें यूज़ करने होंगे, राइट। तो उसके लिए क्या करते हैं हम कि देखिए, जो हमें रिक्वायर्ड है that is four cross one, ठीक है ना, और जो हमें दिया गया है, ठीक, उससे क्या करेंगे, पहले इनपुट्स को बैलेंस करेंगे, ठीक है। तो अगर हमें इनपुट पे फोर, अगर हमें इनपुट साइड पे फोर इनपुट्स चाहिए तो टू क्रॉस वन मल्टीप्लेक्सर के हमें दो मल्टीप्लेक्सर लगाने पड़ेंगे फर्स्ट स्टेज में। वो कैसे पता लगा कि हमने पहले जो रिक्वायर्ड है उसको गिवन वाले मल्टीप्लेक्सर के नंबर से डिवाइड कर दिया, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ गई, टू, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेज में we will require two number of mux, ठीक है ना। सो टू मक्स, जो ये नंबर आया है इतने मक्स रिक्वायर्ड होंगे इन फर्स्ट स्टेज, ठीक। अब ये जो नंबर है, जो भी नंबर है उसको हम ले जाएंगे इस साइड दोबारा टू, फिर इसे डिवाइड करेंगे जो हमें गिवन है टू, तो अब यहाँ वैल्यू क्या आ गई, one. One mux is required, one mux is required in next stage, that is second stage, ठीक है। और साथ में हम चेक करेंगे कि ये नंबर जब वन या वन से छोटा हो जाएगा तब हम रुक जाएंगे, ठीक है ना। सो वी विल स्टॉप, ठीक है ना, when the we will stop when value is one और लेस देन वन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमें कितने टोटल मल्टीप्लेक्सर रिक्वायर्ड हैं, टू प्लस वन, ठीक है ना। पहली स्टेज में लगेंगे टू, दूसरी स्टेज में लगेंगे वन, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, अब हम ब्लॉक्स ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है ना, बना लेंगे टू क्रॉस वन मल्टीप्लेक्सर के दो बना लेंगे और कॉलम वाइज फर्स्ट स्टेज में, देन एक बना लेंगे कितने, सेकंड स्टेज में, ठीक। तो देखिए एज पर दिस डिवीजन हमने क्या किया कि दो मल्टीप्लेक्सर पहली स्टेज में और एक मल्टीप्लेक्सर दूसरी स्टेज बना लिया, ठीक है ना। अभी हमने कुछ भी असाइन नहीं किया इसमें, क्या इनपुट्स हैं, क्या सिलेक्शन लाइन है, क्या आउटपुट है, राइट। तो अब क्या करेंगे, देखिए फर्स्ट स्टेज में क्योंकि फोर क्रॉस वन मल्टीप्लेक्सर बनाना है आपको, तो फोर इनपुट्स होंगे, तो यहाँ पे लिख दोगे आप क्या, I naught, I one, I two and I three, ठीक है। अगर यहाँ पे एट होता तो यहाँ पे I naught, I one, I two, I three up to I seven लिखते, राइट। तो ये आपने कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद ये जो इंटरमीडिएट स्टेज है, ठीक है ना, इसका जो आउटपुट है वो हम कनेक्ट कर देंगे इसके फर्स्ट इनपुट से, इसका जो आउटपुट है वो हम कनेक्ट कर देंगे इसके सेकंड इनपुट से, ठीक। इसमें भी एक सिलेक्शन लाइन होगी, ठीक है ना। ये क्या हो जाएगा, वाई आउटपुट, ठीक। अच्छा, अब इसमें रही बात सिलेक्शन लाइन की, सिलेक्शन लाइन कैसे अप्लाई करेंगे, तो देखिए इसमें सिलेक्शन लाइन कितनी होंगी, फोर क्रॉस वन में जब आप इसको कंपेयर करोगे two power n cross one से, तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू, क्योंकि टू पावर टू ही तो फोर होती है, ठीक। तो सिलेक्शन लाइन कितनी होंगी इसमें, टू। टू कौन सी होंगी, S one and S naught, जिसमें एस नॉट क्या है, एल, एस नॉट क्या है, एल एस बी, और एस वन क्या है, एम एस बी, ठीक। तो देखिए जो एल एस बी होती है उसको हम पहले लिखते हैं, फर्स्ट स्टेज में क्या आएगा, एल एस बी, तो यहाँ पे लिखेंगे एस नॉट, और जो यहाँ पे होगा वही यहाँ पे होगा फर्स्ट स्टेज में, ठीक है ना। ऐसा नहीं होगा कि फर्स्ट स्टेज में आधी एस नॉट है आधी एस वन, ऐसा नहीं होगा। तो एस नॉट आ गया, फिर जो रिमेनिंग है उसको हम आगे बढ़ते हुए क्रम में लिखते जाते हैं, राइट। तो यहाँ पे आ जाएगा क्या, एस वन, ठीक है। तो देखिए जो अकेला है उसको ज़्यादा प्रायोरिटी वाली सिलेक्शन लाइन मिलनी चाहिए तो उसको मिली एस वन, और जो भीड़ में है ज़्यादा है उसको लोअर वाली मिलनी चाहिए तो उन्हें क्या मिल गई, एल एस बी, ठीक। तो ये हमने इम्प्लीमेंट कर दिया क्या, four cross one multiplexer using two cross one multiplexer. इसी तरीके से अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे जिसमें एट क्रॉस वन मल्टीप्लेक्सर को टू क्रॉस वन मल्टीप्लेक्सर से इम्प्लीमेंट किया जाएगा। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है कि ये हमने इम्प्लीमेंट किया है क्या, four cross one using two cross one mux. इसी तरीके से अगर यहाँ पे हम, ये कंप्लीट हो गया, अगर यहाँ पे हम एक मिरर लगा दें, ठीक, तो इसका जो भी रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है, उससे जो डायग्राम बनेगा, उससे जो ये स्ट्रक्चर बनेगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा implementation of one cross four D mux, ठीक है, using one cross two D mux, ठीक है। तो उसका जस्ट रिवर्स हो जाएगा, बाकी एज इट इज रहेगा। पहले एस वन आएगा, एक मल्टीप्लेक्स, एक डी मल्टीप्लेक्सर रहेगा, ठीक है, फिर इसके बाद दो डी मल्टीप्लेक्सर लगाएंगे हम टू वन क्रॉस टू के, ठीक, ये चीज़ है। अच्छा, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको इम्प्लीमेंट करना है eight cross one mux using two cross one mux. तो अगेन हम क्या करेंगे यहाँ पे कि यहाँ जो रिक्वायर्ड है उसको पहले लिखेंगे और जो गिवन है, ठीक है ना, उस नंबर को से डिवाइड करेंगे। तो कितना आ गया यहाँ पे, फोर, ठीक है ना। तो four mux in first stage, first stage required होंगे, ठीक है। इस नंबर को आप यहाँ ले जाओगे दोबारा फोर, और फिर जो गिवन है उससे डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे two, two mux in second stage चाहिए आपको, ठीक। फिर अगेन इस टू को आप यहाँ ले जाओगे, अभी भी ये वन से कम नहीं है ना, वन है, तो टू बाय टू क्या हो जाएगा वन। अब यहाँ पे रुक जाएंगे, ये लास्ट हो जाएगा, ठीक है ना, इन थर्ड स्टेज, ठीक है। तो पहली स्टेज में फोर, दूसरी स्टेज में टू और तीसरी स्टेज में वन, टोटल आपको सेवन मक्सिस की रिक्वायरमेंट होगी टू क्रॉस वन, ठीक है। तो आप एक डायग्राम में क्या करेंगे, सबसे पहले चार ब्लॉक लगाएंगे टू क्रॉस वन के, फिर दो ब्लॉक लगाएंगे, फिर एक ब्लॉक लगाएंगे, राइट। तो देखिए अभी तक आपने यहाँ पे फोर बॉक्स, यहाँ पे टू बॉक्स, यहाँ पे वन बॉक्स बना लिया, ठीक है। अब देखिए इसमें कनेक्शन कैसे होगा। स्टार्टिंग में जितने एट इनपुट्स है, आपको एट क्रॉस वन चाहिए तो एट इनपुट्स होंगे, ठीक। तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे, I naught, I one, I two up to I seven. अब इसके बाद इनके आउटपुट्स को आप यहाँ पे कनेक्ट करोगे वन टू सीक्वेंस में, फिर इसका आउटपुट इसके इनपुट पे, इसका आउटपुट इसके इनपुट पे, ठीक है ना। अब ये दो इनपुट्स, दो आउटपुट्स हैं, इसके दो इनपुट्स पे कनेक्ट हो जाएंगे और ये फाइनल आउटपुट हो जाएगा, ठीक। और रही बात सिलेक्शन लाइन की, तो इसमें थ्री सिलेक्शन लाइन होंगी, ठीक है ना। कौन सी होंगी, एस टू क्या होंगी, S two, S one and S naught. तो जो एल एस बी है, क्योंकि जो लीस्ट सिग्निफिकेंट है उसको जहाँ सबसे ज़्यादा भीड़ होगी पहले वहाँ अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे अप्लाई करेंगे S naught, S naught, S naught and S naught, ठीक। फिर इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेज पे आएगी एस नॉट के बाद इससे बड़ी कौन सी है, इसके बाद आएगी एस वन, एस वन, और जो एम एस बी है एस टू वो फर्स्ट लास्ट स्टेज पे जाएगी, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा implementation of eight cross one using two cross one multiplexer, ठीक है। इसी तरीके से आप यहाँ पे मिरर लगा के इम्प्लीमेंट कर सकते हैं क्या, उसमें पहली स्टेज में आएगा वन डीमक्स, फिर दो डीमक्स आएंगे, फिर इसके बाद फोर डीमक्सेस आएंगे वन क्रॉस टू के, ठीक है ना। जब आपको इम्प्लीमेंट करना होगा one cross eight D multiplexer, ठीक। Okay, thank you everyone.